हेलो एवरीवन, मैं हूं बलराम और आज हम डिस्कस करेंगे map work के बारे में class tenth chapter 4 agriculture identification only. ठीक है, तो आप क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है agriculture map work number A major areas of rice and wheat, okay, and B largest और major producer states of sugarcane, tea, coffee, rubber, cotton and jute. ठीक है, तो पहले हम एक आउटलाइन मैप ड्रॉ करेंगे। आपको मैप ड्रॉ करने का ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि क्वेश्चन पेपर के साथ आपको मैप मिलेगा। पहले एक आउटलाइन मैप ड्रॉ करेंगे और उस मैप में मेजर प्रोड्यूसिंग एरियाज के बारे में locate एंड लेबल करेंगे। सबसे पहले एक आउटलाइन मैप India का ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, इसके बाद इसमें locate एंड लेबल करेंगे। ठीक है, ये है आउटलाइन map of India. ठीक है, इसमें हम locate और लेबल करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे दिया गया है major areas of rice and wheat. ठीक है, धान और गेहूं कहाँ पे कहाँ पे भारत में मैक्सिमम जगह में उगाई जाती हैं। ठीक है, तो इसमें कौन सा कौन सा राज्य देखेंगे, मेनली तो rice, rice eastern part of India में मैक्सिमम Rice प्रोड्यूस होती हैं। आ, जैसे कि eastern part of Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Assam, ठीक है, उड़ीसा, ठीक है, इसके अलावा deltaic region of Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri, यानी कि उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। ठीक है, तो ये था आ, मेजर। इसके अलावा केरल, ठीक है, मेजर Rice प्रोड्यूसिंग एरियाज, ठीक है, और major rice producing states of India. ठीक है, इन सब जगह में Rice प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो ये हो गया Rice के बारे में, यानी कि Rice प्रोड्यूसिंग एरियाज इस तरह आपको locate एंड लेबल करना होगा। और आइडेंटिफिकेशन बोला गया है मैप में अगर ऐसा आइडेंटिफाई इस तरह मिले तो आपको वहाँ पे लिखना होगा जी ये Rice प्रोड्यूसिंग एरियाज है या कौन सी जगह है। ठीक है, तो Rice प्रोड्यूसिंग एरियाज के बारे में हमने बता दिया आपको। नेक्स्ट हम बात करेंगे Wheat. ठीक है, गेहूँ। गेहूँ mainly northern part of India में ज़्यादा से ज़्यादा गेहूँ प्रोड्यूस होते हैं। तो स्टेट वाइज अगर बात करें तो पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, इन सब राज्यों में गेहूं का खेती होती है। ठीक है, तो स्टेट वाइज आप मेंशन करेंगे तो इस तरह करना होगा। ठीक है, ये है पंजाब, हरियाणा और ये पार्ट ऑफ राजस्थान, ठीक है, पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश, ठीक है, महाराष्ट्र, इन सब जगह में, बिहार, इन सब जगह में गेहूं की खेती होती है, ठीक है। तो ये हो गया मेजर Wheat प्रोड्यूसिंग एरियाज, ठीक है। तो ये है Wheat के बारे में, Rice और Wheat के बारे में हमने बताया, ठीक है। तो आप स्टेट वाइज आप मेंशन कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे largest और major producer states of sugarcane, tea, coffee, rubber, cotton and jute के बारे में। तो ये मैप तो फिलअप हो गया है, तो हम साइड में एक और मैप हम ड्रॉ करेंगे, एक और एक और आउटलाइन मैप यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं और इसमें हम locate और लेबल करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम करेंगे major producer states of sugarcane. The major sugarcane producer states are Uttar Pradesh, Tamil Nadu, Maharashtra, Punjab, Haryana, Andhra Pradesh etcetera, ठीक है। तो इसमें हम locate एंड लेबल करेंगे। तो राज्य वाइज देखेंगे तो पंजाब, ठीक है, पंजाब, हरियाणा, ठीक है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये था major sugarcane produce producing area, ठीक है, Sugarcane, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे tea. The major tea producing states are mainly Assam, West Bengal, Tamil Nadu, Tripura, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Karnataka etcetera, ठीक है। इन सब राज्यों में टी प्रोड्यूस बहुत ज़्यादा होती है, चाय की खेती, चाय की बाग, चाय की बागीचा है, ठीक है। तो आसाम, ठीक है, ये आसाम, आसाम, वेस्ट बंगाल, इसके अलावा उत्तराखंड, त्रिपुरा, नीलगिरी रीजियन, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, ठीक है, इन सब जगह में, इसके अलावा कर्नाटक, इन सब जगह में टी प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो ये था मेजर टी प्रोड्यूसिंग एरियाज के बारे में, टी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Coffee के बारे में, ठीक है। Coffee mainly southern part of India, mainly कर्नाटक, केरल एंड तमिलनाडु, मेघालय, इन सब राज्यों में Coffee का बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो इन सब राज्यों में जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया केरल, ठीक है, केरल के बाद कर्नाटक, तमिलनाडु, मेघालय, ठीक है, इन सब जगह में Coffee प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया Coffee के बारे में। नेक्स्ट हम बात करेंगे rubber. The major rubber producing states in India are mainly Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Meghalaya etcetera, ठीक है। तो इन सब राज्यों में आपको locate और लेबल करना होगा, ठीक है। तो तमिलनाडु इसी जगह में आप यहाँ पे करेंगे तमिलनाडु। इसके अलावा मेघालय। अब हम बात करेंगे मेजर Rubber प्रोड्यूसिंग एरियाज के बारे में। तो rubber mainly Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Meghalaya, Andaman and Nicobar में प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। तो एक और ये मैप तो यहाँ पे फिलअप हो गया, एक और आउटलाइन मैप बना लेता हूँ और वहाँ पे मेंशन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस तरह एक आउटलाइन मैप बना लेते हैं और इस तरह उसमें locate एंड लेबल करेंगे, ठीक है, क्योंकि एक मैप में आ, इतना अच्छे तरीके से नहीं दिख, दिखेगा, ठीक है। तो आप इस मैप में देखेंगे Rubber के लिए मैंने आपको बताया था केरल, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान and Nicobar islands and Meghalaya, ठीक है। ये था Rubber के बारे में, ठीक है, Rubber प्रोड्यूस प्रोड्यूसिंग रीजन, ठीक है। इसके अलावा Cotton and Jute, ठीक है, Cotton and Jute के बारे में the famous region for cotton growing is Deccan trap, ठीक है। Deccan trap region cotton growing के लिए दुनिया भर में विख्यात है, ठीक है। तो डेक्कन ट्रैप रीजन जहाँ पर है, जैसे कि इस मैप में आप देख सकते हैं, ये महाराष्ट्र इस एरिया में जो डेक्कन प्लेटू है, ये डेक्कन ट्रैप Cotton के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, यानी कि Cotton प्रोड्यूसिंग एरिया। तो स्टेट वाइज अगर बात करें, the major cotton producing states are mainly Maharashtra, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, कर, कर्नाटक, इसके अलावा पंजाब एंड हरियाणा, ठीक है। तो इन सब जगहों में आपको locate एंड लेबल करना होगा, ठीक है। तो ये था Cotton के बारे में। और बाकी है जूट, ठीक है। जूट मेनली प्रोड्यूस होता है और jute mainly West Bengal, Bihar, Odisha, Assam, इन सब जगह में जूट का खेती बहुत ज़्यादा ही होती है, ठीक है। तो यहाँ इन सब स्टेट्स में आपको locate और लेबल करना होगा, ठीक है। तो major jute producing states are West Bengal, Assam, Odisha, Bihar, इन सब, ठीक है। तो मेनली आप वेस्ट बंगाल यहाँ पे locate करें, ठीक है, बिहार, उड़ीसा, ठीक है, इन सब जगह में जूट की खेती होती है। ठीक है, तो ये था आपका जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड मैप पॉइंटिंग है, तो हमने यहाँ पे बताया, आप इस तरह आप देख सकते हैं और locate and लेवल कर सकते हैं। ठीक है, आप इससे प्रैक्टिस कीजिए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया है। इस वीडियो को आप LIKE करें, SHARE करें और अभी तक आपने अगर इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर दें ताकि हर अपडेट आपको मिलते रहे। धन्यवाद।